नमस्ति दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूटुब चेनल पिंक सीपल आज मैं आपके साथ एक ऐशी जापनीज रेमिडी फियर करने वाली हूँ इसका इस्तिमाल करने से इसकिन लाइटेन, व्राइटेन और वाइटेन हो जाती है इसके इस्तिमाल से skin tone fair होने लगती है skin पर पड़े दाग धबी जाईयां दूर हो जाते है skin natural glow करती है और soft और shiny बनी रहती है skincare के मामले में हम सब जानते हैं कि Japanese remedy काफी ज़्यादा famous है वो लोग अपनी skin को young, spotless और shiny बनाने के लिए इसी तरह की home remedies का इस्तिमाल करते है अगर आप भी पाना चाहते है flawless, tight और glowing skin तो आज का video end तक जरूर देखना ये एक body wash है जिसे आप अपने हाथ पेरों के साथ साथ face के लिए भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसको बनाने के लिए हमने जो भी natural चीजों का यूज किया है, वो हमारी skin के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मन्द होती है और skin में 4 चान लगा देती है तो चली हम देख लेंते हैं इसको तैयार कैसे करना है उससे पहले अगर आपने abita pinks channel को subscribe न किया हो तो subscribe जरू कर लेना साथी bell icon को press कर देना जिससे कि मैं जब भी वीडियो को upload करूँगी तो सबसे पहले आपको उसका notification मिल जाएगा तो इसको तैयार करने के लिए हमको सबसे पहले जुरुत होगी चाबल की हमें चाहिए होंगे white rice white rice चाहें बालों के लिए हो या फिर skin के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदे मन रहता है क्योंकि इसके अंदर होता है धेव शारा starch और protein जो कि हमारे skin और hair पर बहुत ही ज़्यादा अशरकारक होता है तो हमको यहां पर लेना होगा लवा दो से डाई चमच राइस बस इतने ही राइस हमारे लिए काफी होंगे इसके बाद इसमें पानी डालके इसको अच्छे से बॉस कर दीजिए जिससे के इसमें जो भी धूल मिटी हो वो निकल जाए सिर्फ एक ही वारे इसको बॉस करिए तो कि ज़्यादा धूलने से इसका starch भी निकल जाता है इसके बाद ये गंदा पानी फैक दीजिए और अब इसके अंदर साफ पानी डालके इसको रग दीजिए कुछ घंटे के लिए जिससे के चाबल अच्छे से फूल जाएंगे कम से कम 3-4 घंटे के लिए आपको पानी डालके चाबलों में ऐसे ही छोड़ देना है इससे क्या हुआ कि चाबल फूल जाएंगे और जब अच्छे से फूल जाएंगे उसके बाद में इनका जो पानी है वो आपको च्छान के अलग निकाल लेना है ये वाइट सा दूदिया सा पानी आपको मिलेगा वो आपको चाईए होगा और चाबल आप अलग निकाल के रख दीजिए अगर आपके पास इतना समय नहीं है कि आप 3-4 घंटे के लिए चाबल को भिगो के छोड़ें तो जैसा कि मैं कर रही हूँ चाबलों को आपको अपनी उंगलियों से अच्छे से दुलना है मतलब रब करना है चाबलों को इससे क्या होगा कि इसका इस्टार जो है निकल जाएगा और पानी इस तरह का दूदिया सा होने लगेगा जब चाबलों का पानी इस तरह से वाइट होने लगे उसके बाद में आपको इसको छान के अलग कर लेना है एक बावल में रख लेना है और जो चावल बच्ची हुए आप इनको कुक करके खा सकते हैं इसके बाद में आपको चाहिए होगा एक सोप जिसे आप नहाने या फिर मूँ धुलने के लिए इस्तिमाल करते हैं कोई mild soap लीजिए ऐसा soap जो आपकी skin पे hard ना हो इसके बाद में इस soap को किसी grater से grate कर लीजिए आप चाहें तो इसे चाकू से बारिक बारिक काट भी सकते हैं जितना बड़ा मैंने soap लिया है उसका बन फोर्ट पार्ट में grate कर रहे हूं आप साबुन की जगे जो ready meat soap base होता है उस इस तरह का दिख रहा है अब हमको चाहिए होगा एक पेन अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो चावल का पानी हमने निकाल के अलग किया था वो जब चावल का पानी हलका गरम हो जाए उसके बाद में इस soap को भी डाल देंगे और इस soap को डालने के बाद में इस पूंसे इसको अच्छे से हिला के mix करेंगे हम इसके अंदर और भी कुछ चीज़ों को add करेंगे इसलिए बिल्डियों को ध्यान से जरूर देखें जैसे जैसे यह पकता जाएगा यह थिक होना शुरू हो जाएगा फ्लेम को हमको बहुत ज्यादा नहीं रखना है मीडियम टू लो फ्लेम पे रखना है अब यह काफी थिक हो चुका है अब हम गयस को एक दम से लो कर देंगे इसके बाद में हम इसमें एड़ करेंगे यह कौन फ्लार एक चम्मच और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर इसको मिक्स हो जाने के बाद में हम इसमें एक और चीज एड़ करेंगे अब हमको गयस को कर देना है और अब इसी स्टेज पे हम इसमें एड़ करेंगे एक चम्मच मिल्क पावडर मिल्क पावडर को डालने के बाद में इसकी कंस्टेंसी एक दम से स्मूध हो जाएगी ठी क्रीमी पेश्ट बन चुका है क्योंकि इसमें सो पैड किया है इसलिए ठंडा होने की बार में हार्ड होने लगेगा अगर आप चाहते हैं कि यह इसी तरह की फॉर्म में रहे तो आपको इसमें थोड़ा सा दूद मिक्स कर देना होगा इससे क्या होगा कि यह जमेगा नहीं औ और पानी के साथ में इसको अच्छे से मिक्स करके लगा लीजिए इसमें काफी अच्छे से बबल्स बनते हैं जैसे की साबुन में होता है यह इसकिन की बहुत ही अच्छे सी क्लीनिंग करता है उसको ब्राइट करता है इसमूद बनाता है यंग दिखाता है इसकिन को मैं उ आपसे ऐसे ही किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते